तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस Sunday talk की वीडियो में। और आज के इस Sunday talk की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 वाले विद्यार्थियों के साथ, क्योंकि है बहुत बड़ी बात। बिहार बोर्ड ने हाल ही फिलहाल में क्लास 12 वाले विद्यार्थियों के लिए रिजल्ट जारी किया और होली के पहले जारी करके बहुत खुश कर दिया सारे विद्यार्थियों को। बहुत सारे विद्यार्थियों को खुशी हुई जिसका रिजल्ट बहुत बढ़िया आया और होली भी बहुत रंग और उमंग के साथ मनाए, बहुत अच्छा लगा और मेरे तरफ से भी कंग्रेचुलेशन। लेकिन जो विद्यार्थी का रिजल्ट ख़राब हो गया, यानी जिसका रिजल्ट फेल हो गया, किसी नंबर से उसको रिजल्ट ख़राब हो गया और किसी सब्जेक्ट में उसको क्रॉस लग गया, फेल हो गया, तो उसका कहीं ना कहीं से उसका मनोबल बहुत टूट चुका होगा। और वो मुझे अगर देख रहे होंगे जो मैं बात समझा रहा हूँ, यकीनन मुझे फील भी हो रहा है इस बात को लेकर के कि जिस विद्यार्थी का रिजल्ट ख़राब हो गया होगा उनका तो बिल्कुल पूरी तरीक़ा से अपने आप में बहुत ही गिल्टी फील हो रहा होगा और कहीं ना कहीं से एक दूसरे के कंपैरिजन में अपने आप को बहुत कम आंक रहे होंगे और ऐसा सोच रहे होंगे कि मेरा लाइफ ही ख़राब हो गया, मतलब मेरा लाइफ, मेरा करियर ख़त्म, अब पढ़ाई लिखाई छोड़ो और दूसरा काम करते हैं। लेकिन यहाँ ठहरिए, यहाँ ये चीज़ सोचना कतई सही नहीं है, ये 100% गलत है। और दूसरे के कंपैरिजन में अपने आप को कम आंकना ये गलत है। दूसरे के कंपैरिजन में अपने आप को कम आंकना और ये सोचना कि मेरा रिजल्ट खराब हो गया और मैं किसी काम के लायक नहीं हूं, तो ये गलत है। और ये सोचना कि मेरा करियर खराब, अब ये बनेगा ही नहीं, तो ये भी गलत है। ठीक है, ये सारे जितने भी निगेटिव क्वेश्चन आ रहे हैं ना, ये कहीं ना कहीं से अगर आप अपने आप से इस चीज़ का एग्रीमेंट देते हैं, अपने आप से इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि मैं जो सोच रहा हूँ ये सही सोच रहा हूँ और जितने भी नेगेटिव बातें आ रही है और उसको सही मान रहे हैं और सोच करके पढ़ाई लिखाई बंद कर रहे हैं, तो यहाँ आप अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। कहीं ना कहीं से आप अपने लाइफ को नर्क बनाने जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ आपका डिसीजन गलत है कि आप सोच रहे हैं कि मेरा लाइफ खराब हो गया और ये सोच करके पढ़ाई लिखाई छोड़ रहे हैं, तो ये गलत है। मैं बता रहा हूं, क्लास 12 वाले विद्यार्थियों का रिजल्ट आया तो रिजल्ट का कुछ पॉलिसी इस तरीका से रहा। देखिए, बिहार बोर्ड कक्षा 12वीं का जब रिजल्ट जारी किया तो उसने बताया, और हालांकि जो क्लास 12 वाले विद्यार्थी होते हैं उनको पता भी रहता है, लेकिन मैं फिर बता दे रहा हूं रफली, पास करने के लिए कम से कम 33% होना चाहिए, जो कि आपको बता दें थ्योरी में, यहां देखिए थ्योरी में 70 है तो आपको 21 लाना होगा, प्रैक्टिकल में अगर आपको 30 है तो आपको 12 लाना पड़ेगा। अब बात आती है कि 70 में 21 से अगर एक नंबर कम हो जाए तो क्या फेल? बिल्कुल। 70 में आपको 21 लाना होगा, 30 में 12, अगर एक नंबर भी कम आता है तो फेल, यहां पर कोई गुंजाइश नहीं है। ठीक है, तो अब जो क्लास 12 वाले विद्यार्थी हैं सेकेंड डिवीजन होने के बावजूद भी फेल हो जाते हैं, फर्स्ट डिवीजन होने के बावजूद भी फेल हो जाते हैं। यानी कि कुल मिला जुला करके अगर किसी का 250 नंबर है या 300 नंबर है या 350 नंबर है, एक नंबर अगर 70 से 21 के जगह 20 आ गया और 30 में 12 के जगह 11 आ गया, चाहे मार्क्स कितना भी क्यों ना हो, अगर एक नंबर भी अगर कम आ गया तो वो फेल हो जाता है। बिहार बोर्ड उसे फेल समझता है, ठीक है ना। अब आपको बता देते हैं कि किसी का नंबर एक नंबर से कम है और वो फेल हो गया है, एक नंबर सिर्फ, मान लीजिए कि किसी, मान लीजिए 70 में सब सब्जेक्ट में अच्छा नंबर आया है, ठीक है ना, हालांकि उसका टोटल जोड़ने के बाद 350 नंबर आ रहा है या टोटल जोड़ने के बाद 300 नंबर आ रहा है, ठीक है ना, और सिर्फ फिर भी फेल दिखा रहा है। रीजन is that कि 70 में जो 21 लाना चाहिए था वहां 20 ला दिया और बाकी 30 में 15 लाया होगा या 17 लाया होगा या 30 में 30 लाया होगा, नो प्रॉब्लम। लेकिन 70 के जगह जहां 21 लाना चाहिए था वहां पर 20 ला दिया, या हो सकता है 70 में 70 लाया हो, 30 में 11 ला दिया हो, ठीक है ना। आपके जो स्कूल वाले हैं वो आपको प्रैक्टिकल में कहीं कम नंबर दिया, तो इस हो सकता है कि ये भी वजह हो जाए जिसकी वजह से वो फेल हो जाए, ठीक है ना। तो मैं बता रहा हूं कि जिसका थ्योरी में या प्रैक्टिकल में जो मार्क्स होता है उससे पास मार्क्स से अगर कम लाया तो वो फेल हो जाता है। तो 350 रहने के बावजूद भी अगर आपका किसी एक में अगर नंबर कम आता है थ्योरी में या प्रैक्टिकल में तो आप फेल हो जाते हैं। तो मार्क्स वाले 350 फेल हो गए एक नंबर से, तो आपको यहाँ घबराने की जरूरत नहीं है और अपने आप को बेकार समझने की जरूरत नहीं है। यहाँ आप कामयाब हैं, यहाँ आप एक उम्मीद रखिए, क्योंकि बिहार बोर्ड अगर आप एक नंबर कम लेकर के आते हैं तो ग्रेस मार्क्स देता है। अगर आपका एक नंबर कम है तो आपको आपके जीवन के साथ न खेलते हुए, जबकि आपको प्रमोट करता है और एक नंबर ग्रेस मार्क्स देकर के आपका मार्कशीट पर वो एक नंबर चढ़ाकर आपका कैरियर बना देता है। यानी कि एक नंबर से अगर आप फेल होते हैं ना तो बिहार बोर्ड थोड़ा सा दया करता है, कहता है चलो यार एक नंबर से तो है, एक नंबर दे ही देते हैं, तो एक नंबर आपका बढ़ जाता है। सोचिए किसी का 299 आता है, ठीक है ना, और वो क्या है एक नंबर से मार्क्स बढ़िया है, हालांकि अगर किसी में क्रॉस नहीं लगा होता, 70 में अगर 21 के जगह 21 आ गया होता, 30 में 12 आ गया होगा, या फिर और भी सारे सब्जेक्ट का मार्क्स अगर बढ़िया है, तो अगर किसी में भी अगर नंबर कम नहीं आया रहता, पास मार्क्स से अगर कम नहीं आया रहता, हालांकि 299 तो ठीक है नंबर, लेकिन 299 रहने के बावजूद भी फेल होता है। रीजन is that कि थ्योरी में 70 की जगह 21 लाना था, 30 के जगह 12, तो कोई ना कोई है सब्जेक्ट जिसमें वो क्या हुआ है, नंबर कम आया है पास मार्क्स से भी। तो यहां पर क्या होता है ना कि 299 के जगह पर यहाँ थ्योरी और प्रैक्टिकल को ध्यान में रखते हुए आप देखेंगे अगर किसी में कम आया है, एक नंबर कम है, तो बिहार बोर्ड ग्रेस मार्क्स आपको एक नंबर देता है, बढ़ा देता है, और यहाँ हो जाता है आपका 300 नंबर और आपका मार्क्स भी फर्स्ट डिवीजन हो जाता है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ आपको दोबारा एग्जाम भी देने की जरूरत नहीं, स्क्रूटनी का फॉर्म भी भरने की जरूरत नहीं है, और आपको बता दें कि बिल्कुल एकदम बिंदास बैठना है, ठीक है ना, एकदम फ्री माइंड, क्योंकि जहां सारे विद्यार्थियों का रिजल्ट आएगा वहां आपका भी आएगा। तो यहां घबराने की जरूरत नहीं। अगर आपका एक नंबर कम है तो एक नंबर अगर कम है तो बिहार बोर्ड ग्रेस मार्क्स आपको एक नंबर बढ़ा करके देता है और आपको यहां पर घबराने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं कि जो विद्यार्थी 2 या 2 से अधिक नंबर से फेल हैं तो उन्हें क्या करना होगा, तो उन्हें स्क्रूटनी का फॉर्म भरना होता है, ठीक है ना। बिहार बोर्ड क्या होता है ना, एक स्क्रूटनी फॉर्म बोले तो क्या मतलब, ये एक सेकंड ऑप्शन है जो बिहार बोर्ड कहता है कि अगर आप अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं तो आप कंपार्टमेंट का एग्जाम दे सकते हैं। तो स्क्रूटनी का डेट भी निकल चुका है, बिहार बोर्ड ने निकाल दिया है। 23 मार्च से 30 मार्च तक फॉर्म अप्लाई किया जाएगा, ठीक है ना। जब तक कि आप मेरा वीडियो देख रहे होंगे तो हो सकता है कि काफ़ी लेट हो गया हो, बट जो भी हो 23 से 30 मार्च तक के बीच में आपको जो है ना कि फॉर्म का डेट है, आप भर सकते हैं। जो भी विद्यार्थी किसी भी सब्जेक्ट में अगर क्रॉस लग गया है तो वो स्क्रूटनी का डेट मतलब आ चुका है 23 से 30 मार्च तक। ऑफिशियल वेबसाइट बिहार बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट biharboardonline.bihar.government.in पर ही जा करके अप्लाई कर सकते हैं। पर सब्जेक्ट जो है ना आपका 70 रुपया देना होगा। मान लीजिए कि 5 सब्जेक्ट होता है, 5 सब्जेक्ट में एक दो सब्जेक्ट में भी अगर आप क्रॉस लग गया है और आप चाहते हैं दोनों सब्जेक्ट का माने हम फॉर्म भर दें और स्क्रूटनी का फॉर्म भरने के बाद हम एग्जाम दे दें, तो दोनों सब्जेक्ट की फिर से तैयारी करके 23 से 30 मार्च के बीच में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और दोबारा एग्जाम दे भी सकते हैं। ये सेकंड ऑप्शन है। अब देखिए, अब यहाँ पर होता क्या है, जब आप स्क्रूटनी के लिए सोच रहे होते हैं तो आपके पड़ोसी या आपके बगल वाले, ठीक है ना, आपको भ्रमित करते हैं, कई तरीके के निगेटिव बात करके आपको भरमाते हैं और कहते हैं, माने आपको भ्रमित करते हैं और कहते हैं कि यार स्क्रूटनी का फॉर्म नहीं भरो क्योंकि देखो तुम फेल हो गए हो और बेहतर है कि अब से तैयारी करो। लेकिन ये कहाँ तक सही है, जरा सोचिए। देखिए, अगर स्क्रूटनी का फॉर्म भरना, कंपार्टमेंट का एग्जाम देना, अगर ये बिहार बोर्ड के रीजन में अगर ये कंपलसरी नहीं होता, इसका वैल्यू नहीं होता, तो बिहार बोर्ड किस लिए ये सेकंड ऑप्शन बनाता है? देखिए, इसका वैल्यू तब ना हमें समझ में नहीं आता कि इसका वैल्यू कोई नहीं है, जब आपका इसका एग्जाम देने के बाद भी अगर आपको नौकरी ना मिले तब। आप अगर इसका एग्जाम दे देते हैं, स्क्रूटनी का फॉर्म भर देते हैं, आप एक सब्जेक्ट में फेल हैं तो उसका स्क्रूटनी का फॉर्म भरने के बाद आप कंपार्टमेंट के एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं, आपका मार्क्स बढ़िया हो गया, ठीक है, 300-350 नंबर आ गए हैं, ठीक है ना, अच्छा मार्क्स आ गए। तो आप जब गवर्नमेंट जॉब के लिए जाएंगे ना तो आपसे ये नहीं कहा जाएगा कि आपने दोबारा एग्जाम दिया और आपको बेइज्जत करके, ऐसा नहीं है कि वो आपको हटा देगा, ऐसा नहीं है। आपका मार्क्स कंक्लूड किया जाएगा उसी हिसाब से जैसे कि कोई फ्रेश इंसान, जो कोई फ्रेश स्टूडेंट जो डायरेक्ट एक बार में एग्जाम को अटेम्प्ट किया और जो पास किया है, ठीक है ना। मान लीजिए कि वो फर्स्ट टाइम में एग्जाम दिया और उसका 350 नंबर आ गया, आपने आपका नंबर था मान लीजिए कि 285 नंबर था और आप किसी सब्जेक्ट में क्रॉस आपका लग गया है, तो आप कंपार्टमेंट का एग्जाम दिए हैं, आपका 300 मान लीजिए कि 50 हो गया, या हो सकता है कि 355 हो जाए। मान लीजिए कि इसमें 15 ही नंबर ना जरूरी पड़ेगा तो ये 300 नंबर हो जाएगा, प्लस मान लीजिए कि 50, तो सोचिए कि इसमें 15 नंबर जरूरी पड़ेगा तो 300 हो जाएगा प्लस 50। तो सोचिए कि अगर आप 65 नंबर ज़्यादा ला दिए तो फिर 355, यानी 355 जो आपका फ्रेंड लाया था उसे 5 नंबर ज़्यादा ही आप ला दिए।
तो यहां तक आपको बता दें कि जब आप गवर्नमेंट जॉब के लिए जाएंगे, अगर मार्क्स बेसिस पर आपका नौकरी होने वाला है तो 350 वाला छट जाएगा, 355 वाला सिलेक्ट हो जाएगा। या ये नहीं देखा जाएगा क्या कि दो बार में एग्जाम दिया है एक बार में, ये नहीं देखा जाएगा, मार्क्स देखा जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां आप लड़ सकते हैं कि जब इसका वैल्यू नहीं था, कंपार्टमेंट एग्जाम का वैल्यू नहीं था, तो बिहार बोर्ड कंपार्टमेंट एग्जाम क्यों लागू किया? हाँ, आप लड़ सकते हैं। तो इसलिए कंपार्टमेंट के लेकर के यानी स्क्रूटनी फॉर्म भरने को लेकर के अगर आपके आस पड़ोस के लोग अगर कोई भ्रमित कर रहे हैं कि इसका कोई वैल्यू नहीं होता, कंपार्टमेंट एग्जाम दो ही नहीं, फिर से तैयारी करो, तो यहाँ आपको समय खराब होगा, याद रखिएगा। क्योंकि एक साल बैक जा करके फिर से आप 12th class की तैयारी करेंगे और फिर आप देंगे तो आपका एक साल बैक गया, आपका एक साल खराब हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पर अब आपके मन में बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूजन चल रहा होगा, बहुत ज़्यादा आप संकोच में पड़ गए होंगे कि तो मैं क्या करूँ, मैं स्क्रूटनी के लिए फॉर्म भरूं कि ना भरूं, कंपार्टमेंट का एग्जाम दूं या ना दूं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन चल रहा होगा। तो यहाँ हम आपको कंफ्यूजन दूर करते हैं, एक ऐसा आइडिया बता रहे हैं जिस आइडिया से आप अपने आप को खुद से अच्छा डिसीजन ले सकते हैं कि मुझे स्क्रूटनी के लिए फॉर्म भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए, मुझे कंपार्टमेंट का एग्जाम देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। क्योंकि ये जो मंत्र बता रहा हूँ, ये जो मैं आइडिया बता रहा हूँ, इस आइडिया से अपने आप को माने अपने आप में एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो क्या है आइडिया, वो क्या है मंत्र। देखिए, सबसे पहला बात, आप अपने मार्क्स को देखेंगे। अगर आपका मार्क्स 300 है, ठीक है, अगर आपका मार्क्स 300 है तो अब यहां पर आपको ये करना होगा कि आपको अपने आप में सोचना होगा कि मैं फिर से अगर दोबारा एग्जाम देता हूं, मतलब इस रिजल्ट से मैंने असंतुष्ट होकर के मैं इस रिजल्ट को छोड़ ही देता हूं और फिर से फॉर्म भर के फ्रेश में एग्जाम देता हूं, तो क्या मैं 300 से ज़्यादा ला सकता हूं कि नहीं ला सकता हूं, मेरी तैयारी आगे भी अच्छी हो सकती है कि नहीं हो सकती है। तो यहां आपको सोचना होगा। अगर आपको लग रहा है कि मैं एक साल पीछे भी नहीं जाना चाहता हूं और मेरी तैयारी इससे बेहतर हो भी नहीं सकती है, तो आप यहां पर स्क्रूटनी फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है और आप बिल्कुल भरिए, ठीक है। माने यहां पर आप डिसीजन लेने के लिए एलिजिबल है और आपका डिसीजन हाँ में आना चाहिए कि मुझे स्क्रूटनी का फॉर्म भरना चाहिए। या फिर दूसरा कंडीशन ये भी हो सकता है कि 300 नंबर आया है तो आप 100% मेरा एक अनुभव है, मेरा कहना यह है कि अगर आपका 300 है तो आप स्क्रूटनी का फॉर्म भरिए, क्योंकि समय भी आपका एक साल बर्बाद नहीं जाएगा और आपका मार्क्स भी अच्छा है। हो सकता है कि 300 अगर आपका नंबर है तो 80 नंबर आप तैयारी करके ला देंगे तो 380 भी हो जाए, हो सकता है। तो समझिए तो 400 के करीब करीब चला जाएगा, ठीक है ना। तो मेरा मानना ये है, ठीक है ना। तो यहां पर हम कहेंगे कि अगर आपका 300 नंबर है तो आप स्क्रूटनी फॉर्म भरने के लिए आप ये डिसीजन ले सकते हैं, मुझे स्क्रूटनी फॉर्म भरना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन अगर आपका नंबर बहुत खराब है और स्क्रूटनी का एग्जाम देने के बावजूद भी आपका नंबर सेकेंड डिवीजन के अंतर्गत ही रहता है, यानी कि खूब से खूब 250 या 260 तक जाता है स्क्रूटनी का एग्जाम देने के बावजूद भी। तो मैं तो नहीं कहूँगा कि आप स्क्रूटनी का फॉर्म भरिए, आप फ्रेश एग्जाम ही दीजिए, फिर सारे सब्जेक्ट की तैयारी कीजिए और फिर से एग्जाम दीजिए। और इसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा समय खराब हो रहा है, मैं समय को खराब नहीं करना चाहता हूँ, एक साल बैक नहीं जाना चाहता हूँ और मुझे नहीं लगता है कि इससे भी बेहतर मेरा नंबर आ पाएगा, अभी तो फिलहाल एक ही सब्जेक्ट में क्रॉस लगा है, तो ये भी अगर आपके दिमाग में चल रहा है तो no problem, as you like, आप स्वतंत्र है, कोई दिक्कत नहीं है। आपका अगर स्क्रूटनी का एग्जाम देने के बावजूद भी अगर आपका सेकेंड डिवीजन के ही अंतर्गत आपका नंबर आ रहा है तो फिर भी आप भर सकते हैं। लेकिन मेरा एक अनुभव है, मैं अपने तरफ से ये बता रहा हूं कि अगर आपका 300 नंबर है, ठीक है ना, तो ही आप स्क्रूटनी के लिए माने डिसीजन ले तो बेहतर रहेगा, और बाकी आपकी मर्जी है, आप तो पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। बस मेरा एक गाइडलाइन था जो मैं आपके सामने वीडियो बनाकर बता दिया। तो यहाँ तक आपका पूरा कंफ्यूजन खत्म हो गया कि मान लीजिए कि जो विद्यार्थी फेल हैं उसे क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किस तरीके से डिसीजन लेना चाहिए, ये सारे मुद्दों पर मैं बात कर लिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।